जय श्री राम। बहुत बहुत स्वागत हमारे खास कार्यक्रम में। आज प्रस्तुत एस्ट्रो राम अवतार मिश्रा लेकर आए हैं सूर्य ग्रह के बारे में। सूर्य ग्रह जीवन में कितना आध्यात्मिक होता है और सूर्य खराब होने पर व्यक्ति को कितना अपमान मिलता है, आइए जानते हैं विस्तार से, देखेंगे वीडियो को, समझेंगे। सूर्य एक आध्यात्मिक ग्रह है, सूर्य ग्रहों में राजा होता है। सूर्य जो है व्यक्ति के जीवन में बहुत सारी चीज़ों को सरकार से लेकर उन्नति दिलाता है और कारोबार में विजय दिलाता है और कहीं ना कहीं अच्छी चीज़ों को जोड़ता है। लेकिन सूर्य खराब होने पर आपको बार-बार अपमान होता है। जैसे कि सबसे पहले आपका पिता से संबंध खराब रहेगा, आपको विटामिन डी की कमी रहेगी, आपको हड्डियों में दिक्कत रह सकती है, या आपका कोई ना कोई कोर्ट में ऐसा केस चलेगा जिसमें आप हार जाएंगे और कोई ना कोई आप पे इल्ज़ाम लगाया जाएगा जिसकी वजह से आप फंस जाएंगे। ऐसे में आप भयभीत हो जाएंगे कि क्या करें क्या ना करें। इसके हिसाब से आइए आज हम विस्तार से बताएंगे सूर्य ग्रह के बारे में कि यदि सूर्य आपका खराब है तो आपको क्या क्या करना है। हमारे चैनल को लास्ट तक देखें, बने रहें। विस्तार से उपाय के साथ हम आपको बताएंगे वैदिक उपाय क्या हो सकता है और कैसे आपका सूर्य मजबूत रहेगा। आपकी जन्म राशि सिंह है जिसके स्वामी सूर्य होते हैं। यदि आपकी सिंह लगन भी है या वृश्चिक लगन है या मीन लगन में है, किसी लगन में सूर्य आपका योगकारी होता है तो सूर्य को समझने की आवश्यकता है कि सूर्य यदि आपका बहुत अच्छा है तो आपको बहुत बढ़िया फल देगा। सूर्य यदि आपका वीक है तो कहीं ना कहीं आपको कई चीज़ों में ऐसी चीज़ें फंस जाएंगी जो आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। तो सूर्य का जो आध्यात्मिक है, सूर्य आत्मा का कारक होता है। जो आप डिसीजन लेते हैं, जो आप बोलने की कोशिश करते हैं, उसमें कहीं ना कहीं चीज़ें नहीं बन पाती हैं, बार-बार आपको एक हानि हो जाती है। तो सूर्य के लिए सबसे पहले हम जानते हैं कि सूर्य का स्वभाव कैसा रहेगा और सूर्य के लिए कैसे मजबूत कर सकते हैं, आइए जानते हैं। सूर्य के लिए यदि सूर्य व्यक्ति खराब है तो कहीं ना कहीं जीवन में व्यक्ति के लिए बहुत सारे उतार चढ़ाव आते हैं और अकेला जीवन जीना पड़ता है और कहीं ना कहीं किसी का सपोर्ट नहीं मिलता है। तो सूर्य के लिए आप सबसे पहले यदि आपका मैं सिंह राशि है तो आप माणिक पहन सकते हैं, उससे आपको ऊर्जा मिलेगी। दूसरा, सूर्य के लिए आपको अर्घ देना है। अर्घ में आपको क्या क्या चीज़ें लेनी है आइए जानते हैं। तांबे के लोटे में जल लेना है, उसमें आपको कुमकुम लाल रोली जिसको बोलते हैं, और चावल और थोड़ा सा गुड़ और गंगा जल, ये लेकर सारी सामग्री को एकत्रित करना है। उसके बाद आपको अपने घर के बाहर जहाँ सूर्य है, जहाँ पूर्व दिशा होती है, उन सूर्य भगवान को अर्घ देना है और मंत्र बोलना है, ओम घृणी सूर्याय नमः। इस मंत्र का प्रयोग कर सकते हैं आप 5 बार, ओम घृणी सूर्याय नमः। इस तरह आप अर्घ देंगे, इससे आपके जो तरंगें निकलेंगी सूर्य की, आपकी बॉडी पर बहुत ही सकारात्मक ऊर्जा देंगी, जो कि आपको अंदर से आपका जो थॉट है, जो आपकी पॉजिटिविटी है, वो आपको बहुत अच्छे तरीके से प्राप्त होने की संभावना बनेगी और आपको बहुत अच्छा लगेगा। एक तो आपको ये करना है।
दूसरा, यदि आप गायत्री मंत्र जपते हैं, ब्राह्मण हैं या क्षत्रिय हैं, तो भी आप गायत्री मंत्र जपते हैं तो उससे बेटर बहुत अच्छी बात है, उससे सूर्य आपका प्रसन्न होगा, जिससे आपको लाभ होगा। यदि आपका सूर्य खराब है तो कोई भी आप गवर्नमेंट का काम ना करें, कोई ठेकेदारी ना लें या कोई गवर्नमेंट की जॉब के लिए अप्लाई ना करें, क्योंकि आपका वहाँ नहीं होगा। डॉक्टरी यदि आप पढ़ना चाहते हैं तो उसके हिसाब से भी आप जो है ना, सूर्य यदि आपका वीक है तो आप डॉक्टरी में ना जाएं। कभी-कभी होता क्या है कि स्टार्टिंग आपकी बहुत धुआंधार होती है, बहुत पॉजिटिविटी के साथ, लेकिन लास्ट जो आपका मोमेंट होता है वो नेगेटिव हो जाता है। जैसे कि आपने डॉक्टरी पढ़ी, उसके अकॉर्डिंग कोई ना कोई चीज़ें आपने परीक्षा में फेल हो गए, किसी नंबर से आपका नहीं आ पाया 98 या 96 से, तो आपको वो डॉक्टरी के हिसाब से कहीं ना कहीं आप वहाँ पीछे रह जाते हैं, तो आपको बड़ा अफसोस होता है कि हमारा इतना पैसा ख़राब हुआ, हमारा काम नहीं बना, हमको मंजिल नहीं मिली। तो मैं बताना चाहता हूं कि सूर्य को पहले कुंडली को विश्लेषण कराएं, चेक कराएं, उसके बाद आप आगे बढ़ें कि हमें कौन सी डिसीजन किस पे जाना है। हम व्यापारी बनेंगे, हम जो है नौकरी करेंगे, मल्टीनेशनल कंपनी में काम करेंगे या क्या काम कर सकते हैं, सूर्य से निर्भर होता है। दूसरा, यदि आपके बंटवारा का है कोई, जैसे आपके परिवार में आपका बंटवारा होने जा रहा है, यदि सूर्य आपका वीक है तो उसमें भी आपको कहीं ना कहीं आपके पिता के द्वारा, हालांकि पिता सबके गॉड होते हैं, भगवान के स्वरूप होते हैं, लेकिन फिर भी एक पिता अपने दूसरे लड़के के लिए उसे मतलब एक नेगेटिविटी चीज़ों को, मतलब जो अच्छी चीज़ है वो आपको नहीं मिलेगी, जो बुरी चीज़ है हिस्से में, चाहे मकान हो चाहे आपका खेत वगैरह है, वो आपको प्राप्त होगा, क्योंकि सूर्य एक पिता है। तो जब सूर्य आपका स्ट्रांग होगा तो पिता से आपको पूर्ण सपोर्ट मिलेगा, ये जाहिर सी बात है। लेकिन सूर्य यदि आपका नेगेटिव है तो कहीं ना कहीं आपके पिता का पूर्ण सपोर्ट नहीं मिलेगा। मतलब मेरे कहने का साफ साफ ये है कि पिताजी आपके दूसरे भाई को, आपके जो भाई हैं उनके लिए सपोर्ट करेंगे, आपको नहीं करेंगे। ऐसा होता भी है और आपके कहीं ना कहीं मन नहीं मिलेंगे। इसलिए आपको है पॉजिटिव रहना है आपको, और पिता का बातों को भी मानना है, पिता को अपमान नहीं करना है, फिर भी आपको अपने दिमाग से काम करना है। रही बात, आपको समय का अभाव होता है, विस्तार से जानकारी के लिए कि हम गुरुजी कैसे संपर्क कर सकते हैं, तो नीचे दिए नंबर पर हम संपर्क कर सकते हैं। संस्थान के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि कैसे आपकी कुंडली में सूर्य का क्या पोजीशन है और क्या आपको करना है, आपको व्यापार में सफलता मिलेगी, किस चीज़ में मिलेगी, इसके लिए हम विस्तार से आपसे बात करेंगे। सूर्य ग्रहों में राजा होता है, आपका जीवन जीने की जो शैली है वो राजाओं की तरह होगी, जो आपके सोच विचार होंगे बहुत हाई फाई होंगे। लेकिन यदि सूर्य आपका वीक है तो आपको बार बार अपमान मिलता है और बार बार आपको कहीं ना कहीं बीपी बीपी आपका हाई रहता है, या आपका विटामिन डी की कमी रहती है, हड्डियों में दिक्कत रहती है, कोई ना कोई आपका एक्सीडेंट होता रहेगा और आपका जो एक प्रकाश है जीवन का, उत्थान है, वो नहीं हो पाता है, आप थोड़ा सा नेगेटिव हो जाते हैं। इसलिए अपना ध्यान रखें। और अब हम इजाज़त चाहते हैं, थोड़ा समय का अभाव है, अपना ध्यान रखें। जय माता दी, जय श्री राम।